आओ दोस्तो अज़ सुन देयां, जर्मन बोली दे मुम्ताज साहितकार, फ्रांस काफका दे लिखी कहानी, अनहैपिनेस दा पंजाबी उनवाद, नाखुशी, इस कहानी दा अनुवाद चर्न गिल जी ने गीताई, अधे वाद तुसी सुन रहे हो, जिक सीर दी नवंबर दी एक शाम नो जदो सब कुझ असै हो गया सी, ता मैं जल्दी जल्दी अपने कमरे विच विची दरी दे आखिर तक इंज गया, जिवे मैं किसे दोड़ दे मैधान विच हूँआ, फिर बार चाननी गली वाल नजर पहिंदे ही मैं सैम गया, ते दुबारा वापस ता मैंनू कमरे दी गहराई विच शीशे दे अंदर फिर एक नमा टीचा मिल गया, मैं जोर नाल चीख या, ता मैंनू महज अपनी ही चीख सुनाई दिती, इस चीख नू नाता कोई जवाब मिलया, अते नाही किसे चीज ने उस कोलों उस दी ताकत नू तरूया, संगो किस उल्ट बल दी अनहोंद विच ओ खोर उची हो गई, अते खतम होंदा नाम ही नहीं ले रही सी, उस वक्त मी जदो उसनो सुनना संबम नहीं रहा सी, फिर दिवार विचला दरवाजा तेजी नाल मेरे वालनों खुल लिया, इसली के तेजी लोड़ी इंदी सी, अते हेठा प पूत दी तरां एक बच्ची एक अजे हे कोरिडोर विच ओ निकली, जिथे लाइट अजे जगी नहीं सी, उप बबाँ पार जमीन उते पए एक अजे हे तखत उते खड़ी सी, जो गुमसुम अंदाज विच चुप चाप हिल रहा सी, मेरे कमरे विच छिपदे चानन दी व उपर नू उठ दी हुई पाफ, आखर खिड़की दी बाहर चोखट उते हने रे विच टेक गई सी, उसने खुले द्रवादे दे सामने अपनी सज्जी कूनी कमरे दी दिवार दे नाल लाके आपना सांतुलन काईम रख्या सी, आते बारों ओन वाली ठंडी हवानू अपने जैकट लाके पाली क्यूंकि मैंनी चुंदा सी के अदनंगी हालत विच खड़ा रहा, फिर कुछ देर मैं अपना मूँ खुला रख्या, ता जो मेरे अंदर माचदा तैल का मूँ दे रास्ते बाहर ना निकल जावे, मेरे मूँ दा जाईका खराब हो चुक्या सी, ते चेर जाथ दिवार ना लाया होया सी, अथे उस दियां गलना इस कार्ण बिल्कुल गुलाबी हो चुक्या सान, के दिवार उते कीती गई सफैदीतो बाद, उस दी सता उते मुटे मुटे दाने उपबर आये सान, जो उस दियां उंगलियां दे पोट्यां विच चुब रहे सान, मैं केहा, की तु मैंनुई लाब रही है, कोई गलती ता नहीं लाग रही, इस वड़ी मारत विच इनसान नू सुख्यां ही गलती लाग साक दिये, मेरा नाम फलाना फलाना है, तीसरी मंदल उते रहे ना, की तु मैंनुई मिलना चौनी है, बस बस, उस बच्ची ने अपने मुढ़ने उत्तो वेख दे हुए केहा सब ठीक है ता फिर अंदर मेरे कमरे विच आ जा मैं द्रवाजा पेड़ दिनना द्रवाजा ता मैं हुने पेड़ दिता है कोई चिंता न करो सिर्फ शांत हो जाओ चिंता दी गाल नहीं है इमारत दे इस कोरिड़ोर विच काफी जादा लोग रेंदेने साफ है उन्ना सारा नू मैं जान दा मिया उन्ना विचो बहते इस वक्त काम तो आ रहेने जदो उन्ना नू केसे कमरे विचो गालबा दे वाद सुन दिये ताउ सामझ देने के दरवाजा खोल के वेखना उन्ना दा हाक है के अंदर की हो रहा गालता एए है के लोग ता इन जी हुन देने इ लोग अपने रोजानना दे कमात होता आगे हुन देने तेहुन शाम नू अपनी वाक्ती अजादी दे इस वक्त ओपना किसे दे मुध्हित क्यों होन गे एगालता इन नू भी पता ही है मैनू दरवाजा पेड लेन दे हाँ ता फेर तो नू की समस्या है मेरे वलो ता पामें इस पूरी इमार्च देवासी अंदर आ जान ते मैं एक वर फेर कहीनी है के मैं दरवाजा पेड चुकी है तो नू लगदा के सिर्फ तुसी ही हो जो दरवाजा पेड साकते हो मैं ता जिंदरे वेचे चाप भी मी फेर दिती फेर ठीक है मैं नू होर कुझ नी चाहिदा जिंदरा लाउन दी ता कोई लोड ही नहीं सी होन जिदो तू इत्थी है ता फिर अराम नाल बैठ तू मेरी महमान है मेरे उते पूरा प्रोसा रख दर ना अपनाई कार समझ मैं ना ता ते नू इत्थे रुकन ली मजबूर करांगा ते ना ही इत्थो चले जान लई वैसे की मेंनू एक एन दी लोड भी है की तू मेंनू इन ना कट जान दी है नहीं तो अनू सच मुझ मेंनू एदसंदी लोड नी सी पर तो अनू एक एना भी नहीं चाहिदा सी मैं ता मैज इक बच्ची यां मेरे लिए इनने तकल्लुफ दी की ज़रूरत है ए इननी बुरी गाल भी नहीं है साफ है बच्ची ये पर इननी छोटी भी नहीं काफी वड़ी हो चुक्की है जे जवान कुडी हुन दी ता अपने आपनू मेरे नाल कमरे वीच बांद रखन दी हिमत ना कर दी साननू इस बार चिंता करन दी लोड नहीं मैं ता सिर्फ ए करना चवंदी सी मैं ताननू इननी चंगी तरह जान दी है इस नाल मेरी हिफाज़त वेच कोई फार्क नी पेंदा सगो इस वेच ता तो अड़ाई फैदाए के ताननू मेरे सामने दंबर चंदी लोड नहीं इस दे बाब जो तुसी मेरे ली तारीफ दे शब्द कहरे हो ए रेंड देओ मैं मिन्नत कर दिया के ए रेंड देओ होर ए के मैं तानू हर जगा ते हर समेता जान दी भी नहीं ते इस हने रेवेच ता बिलकुल भी नहीं बहुत अच्छा होवे जे तुसी लाइटां जगा देओ नहीं शायद नहीं चलो मैं त्यान विच रखांगी के तुसी मेनू तम कोम दे रहे सी की के आ मैं तेनू तम का सागदा पला पर इदर देख मैं बहुत खोशा के तू आखरे थे आई मैं आखरे इसलिए कह रहे हैं क्योंकि पहला ही बड़ी देर हो चुकी है एह गाल मेरी सामज़ तो बार है के तू इन्ही देर नलके हो आई एह सामभव है के मैं इस खुशी विचे कुझ गल्ट बोल दिता होवे ते तू उसनो उन्जे सामज़ ला होवे जे में तू कह रही है मैं दासवरी मानला मांगा के मैं अजेहा कुझ केया सी मैं तन्हों हर के समधियां तामकियां दितियां जो भी चाहें बस राब बदे वास्ते कोई लडाई नहीं पर तू जेही गल सोची मी के मैं तू में नू इस तरह न दी कोई ठेशके में पचा सकती है तू एथे अपनी मजूदगी दे इस छोटे जेहे वाक्त नू इस तरह बरबाद करनते क्यों तू लिये तेरी थांते कोई आजनभी हुंदा ता मेरा वदेरे अहसान मांद हुंदा मैं तो डिगाल ते प्रोजसा कर सकती है एक कोई वड़ी गाल नहीं है मैं ता अपने सुबा करके पहला ही तो ड़े इन्नी जादा नेड़े है जिनना कोई आजनभी कदे होई नहीं सकता ए तूसी मी जान देओ ता फिर ए गिलेशिक वे किस कारन जे तूसी एथे कोई मजाई या खेड़ खेड़ना चांदे हो ता मैं हुने एथो चली जानी है अच्छा ता तू मेनू एक एंड़ी गुस्ताखी भी कर लई कोई ज्यादा ही बात दरें आखरकार तू हैं ता मेरे कमरे वेची तू पागला वांग अपनिया उंगला मेरी दवार उते कसा रही है मेरा कमरा मेरी दिवार तेस्तो लावा तू जो कुछ भी कह रही है ओ हासो हीना हों दे नाल नाल ज्यादती भी है तू कह रही है कि तेरा सुबा तेनो मजबूर कर रहे कि मेरे नाल इस तरह गाल करें, कि ये ही गाल है, तु अपने सबादे हाथ हो मुझिबूर है, बड़ी मेरबनी तेरे सबादी, तेरा सबाव मेरा सबावी है, जेकर मैं अपने सबाव करके तेरे नाल दोस्ताना तरीके नाल पेश आ रहां, ता तैनों भी इसे तरह पेश आना चाहिए दा मैं अपने बिस्तर दे नाड़ वाली छोटी मेज तक गया, जैसु ते मैं इक मोबती बाल दिती, तद मेरे कमरे विच ना था गया सी, ते ना ही बिजली दे बलब, मैं कुछ देर ली मेज दे कोल ही बैठ गया, इत्थो तक के मैं उथे बेठे रेन तो मी उकता गया, फिर मैं ओवरकोट पाया, सोफे तो अपना हैट चुक्या, ते मोबती बुजा दिती, जदो मैं बार जा रहा सी, ता मेरा पैर कुर्सी दी कला तनाल में ठकरा गया सी, पोडियां विच मेंनू मेरी ही मंदल उते रैन वाला एक किराईदार मिल गया, तु फेर बार जा रहा रहा ये ता तो अन्नी बेजारी नल कहा रहा, जे में तेनू खाना खान दे सूप विच वाल देश गया होवे, तेनू मजाक सुझ रहा, तेनू पता होना चाईदा के पूत ता पूती होनदा है, बिल्कुल दुरुस्त, पर जे कर कोई पूता वेच जरावी विश्वासी ना कर जदो कोई पूत साच मुची तो डे नेडे आए, ता ता नू डरना बिल्कुल नी चाहिदा, ठीक है, पर ए डर ता धूर दिगाला है, असल डर ता पूत दे परगट होन करके हुंदा है, ते ए डर ता अपनी था मौजूद है, मेरे अंदर इस वाक्त ए डर जोर नाल वसय होया है, मैं कोर कबराहट करके अपनिया सारिया जेबा फ्रोलन लगया, पर क्योंकि तो नू पूत दे परगट होन तो पहलना ता कोई डर नहीं सी, इसलिए तुसी बड़े राम नाल उस कोलो परगट होन दा कार्न पोच साकदे सी, लागदाए, तु अपनी जिंदगी वे उस नालोग केते ज्यादा शांक्यां दे शकार होन देने, जिनने शांके उनना दे बारे साननों इनसाननानों होन देने, ए वेख्या जावे के ओ किनने निताने होन देने, ता ए बेज किननी एनी अजीव भी नहीं, मैं ता एवी सुन रख्याए, के पूता नू खुआ पय ते उपूद नारी होवे तां उसने केहा ते पौडियां ते एक कदम होर उपर चड़ गया अच्छा मैं केहा पर फिर वी अजेहा होना जुरूरी था नहीं मैं कुझ होर सोचन लग पया ओ मेरा जानकार पौडियां उते इना उपर तक जाच क्या सी के मैंनू देखन ली उसनू चुक के हेठावाल वेखना पया रहा सी फिर वी मैं अवाज दिती जे तु मेरा पूठ चरा लिया ता अपना तालोग खत्म हो जाएगा हमेशा दे लई ओ पर मैं ता सिर्फ मजाग कर रहा सी उसने केहा ते पौड़ियां दी रेलिंग तो अपना बार कड़्या होया सिर्फ पिछे कर लिया फिर ठीक है मैं केहा हुण मैं चैन नल सैर कर ली जा सकदा सी पर क्यूंकि मैं खुदनू कोर इकला महसूस कर रहा सी मैं दुबारा उपर चला गया ते सौन ली टेड़ा हो गया दोस्तो एसी फ्रांस काफ का दिल लिखी कहानी अन हैपिनेस दा पंजाबी नुवाद ना खुशी ए नुवाद चैन गिल जी ने कीता है अते आवाद तुसी सुन रहे सी मेरी यानी जक्सीर दी